हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो man-winding होता है उसकी मैक्सिमम स्पीड क्या होगी अलग-अलग डेप्थ के अनुसार। तो आप कॉलम में देख रहे हैं लेफ्ट साइड में जो है shaft की गहराई डेप्थ दिया गया है और राइट साइड में man-winding जो रहेगा उसका मैक्सिमम रोप का स्पीड क्या होगा ये दिया गया है। पहला जो दिया है हंड्रेड मीटर तक, इस तरह के shaft को स्वचालित प्रगति के साथ फिट करने की आवश्यकता नहीं होती। मतलब कि जैसे कोई shaft है जिसकी गहराई हंड्रेड मीटर तक है तो उसके लिए ऑटोमेटिक कंट्रीवेंस की आवश्यकता नहीं होगी। तब के केस में जो man-winding की रोप की जो मैक्सिमम स्पीड है वो टू मीटर प्रति सेकेंड रहेगी। इसके बाद आता है वो hundred to three hundred metre. इसके केस में जो रोप की स्पीड है मैक्सिमम फोर मीटर प्रति सेकेंड से अधिक नहीं होगी। थर्ड की बात करें तो तीन सौ एक से पाँच सौ मीटर तक के लिए फाइव पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकेंड से अधिक नहीं होगी। फोर्थ की बात करें तो पाँच सौ एक से सात सौ मीटर तक सात मीटर प्रति सेकेंड से अधिक नहीं होगी। फिफ्थ की बात करें तो सात सौ एक से एक हज़ार मीटर तक आठ मीटर प्रति सेकेंड से अधिक स्पीड नहीं होगी। सिक्स नंबर की बात करें तो एक हज़ार एक मीटर से पंद्रह सौ मीटर तक की दस मीटर प्रति सेकेंड से अधिक स्पीड नहीं होगी। सेवेंथ नंबर की बात करें तो जो shaft की मैक्सिमम गहराई पंद्रह सौ मीटर से ऊपर है तब के केस में जो man-winding की स्पीड है वो बारह मीटर प्रति सेकेंड से अधिक नहीं होगी। इसके बाद आते हैं खुदाई वाले shaft के मामले में, मतलब shaft sinking के मामले में जो man-winding के जो मैक्सिमम स्पीड है, यदि shaft की गहराई डेढ़ सौ मीटर तक है तब वन पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकेंड से अधिक नहीं होगी। और, और यदि एक सौ इक्यावन मीटर से पाँच सौ मीटर तक की गहराई तक के लिए टू पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकंड से अधिक नहीं होगी। और यदि पाँच सौ मीटर से अधिक है तब के केस में तीन मीटर प्रति सेकंड से अधिक स्पीड नहीं होगी। इसके बाद जो है टिप्पणी दिया गया है कि कोल माइंस में जो man-winding की जो मैक्सिमम स्पीड रहेगी वो shaft की कंडीशन और ऑटोमेटिक कंट्रीवेंस के फंक्शन के ऊपर डिपेंड करेगा। जो man-winding की जो स्पीड होगी वो मैनेजर द्वारा फिक्स किया जाएगा, किससे कंसल्ट करके, इंजीनियर द्वारा कंसल्ट करके फिक्स किया जाएगा। परंतु किसी भी स्थिति में जो man-winding की मैक्सिमम जो स्पीड होगी वह ऊपर दिए गए डेप्थ के अनुसार जो man-winding की मैक्सिमम स्पीड दिया गया है उससे अधिक नहीं होना चाहिए, ताकि ओवर वाइंडिंग और हार्ड लैंडिंग ना हो।